Hello students, Elite Studies Indore के इस पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। इस पॉडकास्ट में आपको वो सब कुछ मिलेगा जो आप सुनना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं। जैसे कि आप टाइटल देख ही रहे हैं, कल यूपीएससी का एग्ज़ाम है और यह देश के सबसे बड़ी परीक्षाओं में से एक, जिसको आप कहते हैं संघ लोक सेवा आयोग, या सरल भाषा में कहें तो जो आईएएस, आईपीएस, कलेक्टर, एसडीएम बनना चाहते हैं, उनके लिए कल का जो दिन है वो बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। मैं इस पॉडकास्ट में सिर्फ यूपीएससी की ही बात नहीं करूंगा, बल्कि एमपीपीएससी और जो परिस्थितियां हैं, सारे महत्वपूर्ण बिंदुओं पर बात करूंगा। इसलिए मैं कह रहा हूं कि इसको बिना स्किप किए ज़रूर सुनिएगा। सबसे पहले यूपीएससी के जो अभ्यर्थी हैं, जो कल एग्ज़ाम में बैठेंगे, उनके लिए मैं कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें बता देता हूँ। देखिए, मैं आपको बता दूं कि आपने बहुत मन से, बहुत ही लगन से अपना हंड्रेड परसेंट देकर तैयारी की होगी, लेकिन फिर भी जब कल एग्ज़ाम है तो आपके दिमाग में आज क्या चल रहा होगा? आपके दिमाग में यही चल रहा होगा कि पेपर कैसा जाएगा, मुझसे बनेगा या नहीं बनेगा, क्या पूछा जाएगा। और सबसे बड़ी बात होती है कि इस पेपर में नेगेटिव मार्किंग भी होती है। मैं आपको कुछ ऐसे की पॉइंट्स बताऊंगा जो कि आपको एग्ज़ाम में बहुत हेल्प करेंगे और इस पॉडकास्ट को सुनने के बाद आप बहुत हल्कापन महसूस करेंगे। सबसे पहली बात तो ये है कि चाहे वो कोई भी व्यक्ति हो, कितनी भी अच्छी मेहनत करने वाला अभ्यर्थी हो, चाहे वो सब्जेक्ट्स का दस बार, बीस बार, पचास बार रिवीजन कर ले, हमेशा अंदर से ये फीलिंग रहती है कि पेपर बनेगा या नहीं बनेगा, क्या पूछा जाएगा। ये जो भावना है, ये जो फीलिंग है, सभी के अंदर होती है। तो आप ऐसा ना सोचें कि आप जो है दूसरों से कमज़ोर हैं इसलिए आपके मन में ये फीलिंग आ रही है, ये विचार आ रहा है। जो व्यक्ति मेहनत करता है, जो अपना हंड्रेड परसेंट देता है, निश्चित रूप से उसके मन में ये ख्याल आते हैं। अब अगर हम वहाँ एग्ज़ाम हॉल में नर्वस हो गए तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा, कहना चाहिए, एक तरह से नकारात्मक साबित होगा। नर्वस नहीं होना है। देखिए, आपको मैं कुछ चीज़ें बता देता हूँ कि आप अभी से, चूँकि आपका एग्ज़ाम है कल, इसलिए आप अभी से अपने दिमाग को, अपने आप को रिलैक्स करना चालू कर दीजिए। मतलब अब आप एग्ज़ाम के बारे में या क्या पूछा जाएगा, क्या देखना है, क्या पढ़ना है, क्या रिवीजन करना है, थोड़ा सा अब इन चीज़ों को स्टॉप कर दीजिए और अब आप थोड़ा सा अपने दिमाग को रेस्ट दीजिए और कोशिश ये करिए कि जितना ज़्यादा रिलैक्स होकर आप जाएंगे उतना अच्छा एग्ज़ाम आपका जाएगा। गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, इस बात का भी ध्यान रखना है। आपको पानी की बॉटल और ख़ासकर उसमें ग्लूकोज़ जो होता है वो डाल के रखना है। सुबह सुबह ब्रेकफास्ट जो आपको करना है वो बहुत ही लाइट करना है। कहने का मतलब बहुत ज़्यादा हैवी ब्रेकफास्ट ना हो जिससे आपको एग्ज़ाम हॉल में सिर भारी हो जाए या किसी तरह की और कोई तकलीफ़ हो, तो ऐसी गलतियाँ बिल्कुल नहीं करना है। ये छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं। तो ये तो थी कुछ नॉर्मल बातें। अब आप जब सबसे पहले एग्ज़ाम हॉल में जाएंगे तो कुछ चीज़ें आपको मैं बता देता हूँ। पहली चीज़ तो ये है, पहला मेरा आपसे कहना कि अब आप बिल्कुल रिलैक्स हो जाइए, आराम से सो जाइए। एग्ज़ाम आपका बहुत अच्छा जाने वाला है, क्योंकि आप जितना ज़्यादा सोचेंगे, जितना ज़्यादा आप दिमाग लगाएंगे, जितना ज़्यादा अपने दिमाग को आप जोड़ देंगे, आप यकीन मानिए आप अपना हंड्रेड परसेंट एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। आपको पता होगा जब किसी जो आ, कहना चाहिए फिज़िकल होता है, चाहे वो एमपी पुलिस का हो या किसी अन्य एग्ज़ाम का, आर्मी का हो, तो एक दो दिन पहले से जो स्टूडेंट्स होते हैं जो एग्ज़ाम देते हैं फिज़िकल का, उनको जो उनके ट्रेनर होते हैं वो रेस्ट करने के लिए बोलते हैं। क्यों? क्योंकि अगर शरीर पहले से थका होगा तो आप वो थका हुआ शरीर लेके जाएंगे तो आप कैसे हंड्रेड परसेंट दे पाएंगे। तो जो मेहनत करनी थी, जो तैयारी करनी थी, वो आपने कर ली है। अब आप रिलैक्स हो जाइए आराम से। आपको अगर अपनी पसंद का कोई गाना सुनना है, पसंद का कोई मोटिवेशनल आपको भजन सुनना है, सॉन्ग सुनना है, तो आप जो है उसको सुनिए, अपने आप को रिलैक्स करिए और एग्ज़ाम की तैयारी आपकी बहुत अच्छी है ऐसा सोच के आपको अब सो जाना है। कल जब एग्ज़ाम हॉल में पहुंचेंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कुछ गलतियां जो आपको नहीं करना है वो आप सुन लीजिए। पहली बात तो ये है कि आपको मैं बता दूं कि कभी भी किसी भी अभ्यर्थी से, बच्चे से सौ में से सौ क्वेश्चन सही नहीं बनते हैं। हमें हमेशा ये सोचना है कि हमारा जो स्कोर हो वो इतना हो कि हम जितना कट ऑफ जाए उससे दस क्वेश्चन ज़्यादा करके आएँ। और अगर आप इतना सोचेंगे तो कम से कम पाँच या छः क्वेश्चन तो कट ऑफ से ज़्यादा रहेगा, और पिछले साल के कट ऑफ्स आपको सभी को पता ही होंगे। तो जब आप सबसे पहला पेपर कर रहे होंगे तो आपको एक बार पूरा पेपर अच्छे से रीड करना है। क्या करना है आपको? पूरा पेपर एक से लेके सौवें क्वेश्चन तक रीड करना है। अब जब आप पूरा पेपर एक बार रीड कर लेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि आपको सौ में से चालीस, पचास, साठ, सत्तर कितने क्वेश्चन आपको जो है वो सही सही बन रहे हैं। क्योंकि ये तो आपको पता ही है कि अगर आपसे नीति आयोग के उपाध्यक्ष पूछे जाएंगे या सीईओ पूछे जाएंगे, बन जाएगा, सिंपल सा क्वेश्चन है। और ऐसा भी नहीं कि पूरा पेपर टफ होता है, जो पेपर होता है वो लेवल बाई लेवल, इतने क्वेश्चंस बहुत ईजी होंगे, इतने क्वेश्चन एवरेज होंगे, फिर एक डिफ़िकल्ट, फिर वेरी डिफ़िकल्ट, ऐसा लेवल होता है। तो जो ईजी और एवरेज हैं वो आपसे बनेंगे, लेकिन पहले एक पूरी रीडिंग, रीडिंग करने के बाद आपको फिर जो क्वेश्चन आपको लग रहा है कि इनके आंसर्स हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट हैं, यही हैं, उनको फिल कर देना है। वहीं मान लीजिए पहले का पता है, फिर आपको तीसरे का पता है, फिर सातवें का पता है, फिर नौवें का पता है, फिर आपको पंद्रहवें का पता है, ऐसे करके जितने आपके सही सही आपको लग रहा है कि हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है आपको भर देना। मान लीजिए आपने पहली बार में ऐसे करके चालीस क्वेश्चन आपने जो हंड्रेड परसेंट श्योर थे उनको फिल कर दिया। अब आपको आना है फिर से दोबारा और ये देखना है कि कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपको लग तो रहा है कि मुझे पता है बट डाउट है कि ए होगा या सी होगा या बी होगा या डी होगा। तो यकीन मानिए कि दिमाग में आपके जो क्लिक करे कि यही है, सबसे पहले उसको देखिए। सपोज चार ऑप्शन में से आपको लग रहा है कि ये ए वाला सही है, फिर आप बी सी डी देखिए और फिर एक एक करके हटाते जाइए कि डी क्यों नहीं होगा, बी क्यों नहीं होगा और सी क्यों नहीं होगा, फिर आप ए लगा दीजिए। तो ऐसे करके अगर आपसे दस पंद्रह क्वेश्चन भी बन जाते हैं तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और फिर आपको ये करना है कि जो बचे हुए प्रश्न हैं उनमें अगर कोई बहुत ज़्यादा आपको अंदर से आवाज़ आ रही हो कि यही होगा, दो चार प्रश्न ऐसे, तो आप लगा दीजिए, क्योंकि निगेटिव मार्किंग होगी, निगेटिव मार्किंग से बचना है। कई बार बच्चे जो हैं पचपन साठ प्रश्न सही कर देते हैं, लेकिन बाकी के चालीस प्रश्न गलत लगा देते हैं, क्योंकि लालच आ जाती है या हमारे अंदर से हमको ऐसा लगता है कि हमारा सिलेक्शन नहीं होगा। बट जब हम कट ऑफ देखते हैं तो हम पाते हैं कि ये तो बहुत कम था, काश मैं सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट ना करता तो क्या होता, मेरा सिलेक्शन हो जाता। तो मैं आपको वही समझा रहा हूँ एज अ टीचर कि पहले आपको पेपर की पूरी रीडिंग करना है, जो मैं स्ट्रेटजी यूज़ करता हूँ वही आपको बता रहा हूँ। रीड करने के बाद दोबारा आपको पेपर पे जाना है और आपको क्या करना है, आपको देखना है कि कौन सा प्रश्न जो है आपका, आपको लग रहा है कि ये एज इट इज़ आपने पढ़ा हुआ है, यही है, वही आया है, भर दीजिए, फिल कर दीजिए। बिल्कुल इंतज़ार मत करिए कि आप इकट्ठे भरेंगे, एक, तीन, नौ, ग्यारह, पंद्रह, सत्रह, ऐसे करके भले ही कितने ही फासले से हों, सब फिल कर दीजिए। मतलब ऐसे करके अगर पैंतालीस क्वेश्चन भी सही हो गए आपके, फोर्टी फाइव क्वेश्चंस आपके सही हैं।
दोबारा चांस में जब आप आए, आपने पाँच दस क्वेश्चन भी सही कर दिए, आप पचास पचपन क्रॉस करके आपके सफल होने के चांसेस और उतने बढ़ जाएंगे। और अगर आपने साठ पैंसठ का आंकड़ा टच कर लिया तो ये मानेंगे कि आप बहुत अच्छा स्कोर करने वाले हैं। तो सबसे बड़ी बात होती है नेगेटिव मार्किंग से बचना है आपको। नेगेटिव क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं करने हैं, मतलब अपने पैर पर कुल्हाड़ी नहीं मारना है। अब बात आती है कि जो ये प्रेशर है इसको कैसे टैकल करें, थोड़ा सा ये भी सुन लीजिए। आपको एक दो चीज़ें याद रखनी है। कितनी भी तैयारी कर लीजिए, कितनी मेहनत कर लीजिए, कितना भी हंड्रेड परसेंट देंगे, हमेशा ये लगेगा कि मेरी तैयारी में कोई ना कोई कसर है, कमी रह गई है, सभी के अंदर ये फीलिंग आती है, तो ये सोचना छोड़ दीजिए। अब ये सोचिए कि आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, जो होगा वो अच्छा होने वाला आपके साथ और आपका पेपर बहुत अच्छा जाने वाला है। दूसरी बात, आपको आपके साथ जो भी चीज़ें हैं, खासकर आपको ये ध्यान रखना कि पानी की बोतल में ग्लूकोज ज़रूर होना चाहिए, बिकॉज गर्मी बहुत है, पसीना बहुत आएगा और अगर वहाँ पर आपको घबराहट हुई या किसी भी तरह की कोई बेचैनी हुई, कुछ आपको ऐसा महसूस हुआ, तो पेपर आपका बिगड़ भी सकता है। तो ऐसी चीज़ें ना करें। और पेपर कैसे करना है वो मैंने आपको बता दिया है। तो मुझे लगता है कि छोटी सी टिप्स मेरी काम में आ गई होगी। कल एग्ज़ाम है, ज़्यादा बता भी नहीं सकता, समझा भी नहीं सकता, इसलिए इतना ही काफ़ी है आपके लिए। और मेरी तरफ से सभी यूपीएससी की तैयारी करने वाले सभी जो हमारे कलेक्टर हैं, जो आईएएस आईपीएस बनने वाले हैं कल के दिन ये एग्ज़ाम पास करके, उनको सभी को मेरी तरफ से बेस्ट विशेस हैं, ऑल द बेस्ट है। और अभी भी रात को दो तीन बजे तक मैं जागूंगा। किसी का कोई प्रश्न हो आप मेरे नंबर nine six eight double five seven zero seven one two पर व्हाट्सएप करके पूछ लीजिएगा, आपको आंसर मिल जाएगा। अब बात आती है कि एमपीपीएससी का क्या। तो देखिए, एमपीपीएससी के संबंध में आप सभी को परिस्थितियाँ पता हैं। थोड़ा सा मन में बेचैनी इस बात की होती है कि 2019 का कुछ नहीं आया अभी तक, 2020 का कुछ नहीं हुआ अभी तक, और ये 2021 आ गई। ये किस तरह की व्यवस्था है, ये किस तरह की कार्यशैली है, जहाँ पर दो एग्ज़ाम्स माननीय न्यायालय के दो दो तीन तीन चार चार ऑर्डर इस पर आ चुके हैं। उसके बावजूद भी ये जो संस्थाएं हैं, संवैधानिक संस्थाएं हैं, एजेंसियां हैं, ये बच्चों के साथ किस तरह से आप देख रहे हैं कि लगातार भविष्य बनाने वाली संस्थाएं भविष्य बिगाड़ने में लगी हुई हैं। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये हाई कोर्ट के ऑर्डर्स कह रहे हैं। तो यहाँ पर ये ध्यान देने वाली बात है। लेकिन फिर भी कोशिश यही है कि आगे चल के एक ना एक दिन परिस्थितियाँ ठीक होंगी। जैसे 2018 के पहले तक एग्ज़ाम बहुत अच्छे से तरीके से करवाए जाते थे, वैसे ही होंगे।
जो बच्चों के लिए अवसर की समानता जैसे संवैधानिक अधिकार हैं उनका उल्लंघन नहीं होगा, और जो ये कार्यशैली है, जो इनकी ये नीतियां हैं, इसको सुधारेंगे और बच्चों की भलाई के लिए काम करेंगे। ऐसी मेरी अपेक्षाएं हैं, सभी अभ्यर्थियों की, सभी शिक्षकों की अपेक्षा है, मैं समझता हूँ। अब तैयारी का जहाँ तक प्रश्न है तो देखिए, मैं आपको बता दूं कि कल हमारी टेस्ट सीरीज़ है, आप सभी को पता है, कल से शुरू हो रही है। क्योंकि MPPSC का कहना है कि अभी उन्नीस जून को होगा, आगे क्या घटनाक्रम घटित होगा ये तो ईश्वर जाने, भविष्य में क्या होगा कोई नहीं जानता। बट ये है कि बच्चे प्रयास कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि हज़ारों असंख्य बच्चे जो हैं, आप कह सकते हैं कि कोई आंकड़ा नहीं है हमारे पास एग्जैक्ट के कितने सरकारी बच्चे, सरकारी नौकरी वाले बच्चे एग्ज़ाम देंगे, और ख़ासकर बहुत सारे बच्चों को समय भी कम मिला है, तो उनकी भी अपनी परेशानियां हैं। और आचार संहिता जैसे माहौल में जहाँ पर सब कुछ राज्य निर्वाचन आयोग के हाथ में होता है, वहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट कैसे इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराएगी, ये भी थोड़ा सा देखने वाली बात होगी। बिकॉज़ मुझे लगता है कि अभी कुछ दिन बाकी हैं, धीरे धीरे सब कुछ निकल कर आ जाएगा। तो आप सभी से यही कहूँगा कि देखिए, तैयारी करते रहिए, तैयारी रुकना नहीं चाहिए। एक अभ्यर्थी की, एक स्टूडेंट की कितनी भी परेशानी आ जाए, कितनी भी मुश्किलें आ जाएं, और ऐसा नहीं कि मुश्किलों का सामना हम ही कर रहे हैं। जब आप इतिहास पढ़ते हैं, जब आप इतिहास को उठाते हैं तो सबसे पहले ही आप देखते हैं कि जैसे ही आप सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ते हैं, फिर जैसे ही आप सिंधु घाटी सभ्यता का पतन पढ़ते हैं, शुरू करते हैं, तो वहीं से संघर्ष शुरू हो जाता है। अगर किसी सभ्यता का पतन होता है, पतन मतलब उसका अंत होता है, तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं कोई व्यक्ति जो होता है, दिया जब बुझता है तो आपने देखा होगा उसकी लौ फड़फड़ाती है, मतलब वो हवा के साथ संघर्ष कर रहा होता है। तो कहने का मतलब ये है कि जब भी कोई व्यक्ति, कोई समाज या कोई राजा महाराजा, कोई शासक या कोई भी किसी भी तरह की प्रकार की क्रांति हम पढ़ते हैं, देखते हैं, तो आप ये देखते हैं कि संघर्ष जो होता है वो हमेशा से ही, आज से नहीं, हमेशा से ही हर एक व्यक्ति ने किया है। हर एक मनुष्य को अपने जीवन में बुरे दिन देखने पड़ते हैं और कहीं ना कहीं जब वो बुरे दिन से सीखता है, उससे संघर्ष करने की आदत डालता है, तभी वो सही मायने में ये समझ पाता है कि आखिर लाइफ में संघर्ष का क्या महत्व है। जो व्यक्ति संघर्ष करने के बाद आगे बढ़ता है और निकल कर सामने आता है, वही एक हीरो होता है, रियल लाइफ हीरो होता है।
तो इस चीज़ को समझिए, चाहे वो भगवान राम हों, चाहे वो भगवान कृष्ण हों, चाहे वो कोई भी बड़े महापुरुष हों, महात्मा हों, संत हों, सभी ने आपने पढ़ा है, जाना है, समझा है, अपनी ज़िंदगी में संघर्ष देखा है। भगवान राम को चौदह वर्ष का वनवास मिला, एम पी पी एस सी वालों को 2019 से 19, 20, 21 और ये बाईसवां चौथा साल, यानी लगातार चार सालों का वनवास एम पी पी एस सी के अभ्यर्थियों को भुगतना पड़ रहा है। और बड़ी विडंबनाएं भी हैं कि जो बच्चा 2019 में डीएसपी बन जाता, डिप्टी कलेक्टर बन जाता, वो 2020 नहीं भरता। जो 2020 में डिप्टी कलेक्टर डीएसपी बन जाता, वो 21 नहीं भरता। आज परिस्थितियाँ ये हैं कि एक नौकरी के लिए बच्चे ने तीन तीन फॉर्म भरे हैं और कई बच्चे तो ऐसे हैं कि जो कि तीनों जगह सेलेक्ट होंगे, लेकिन सोचने वाली बात यह है कि अगर इस बच्चे को, जो ये बच्चे तीनों जगह सेलेक्ट होंगे, अगर यही बच्चे 2019 में नौकरी उठा लेते तो कुछ सीट्स खाली हो जाती और बहुत सारे बच्चे मेंस लिखते, बहुत सारे बच्चे इंटरव्यू देते। लेकिन ये कहीं ना कहीं नीतियों की खामियां हैं, ये अव्यवस्थाएं हैं, चाहे वो आप किसी भी प्रकार की अव्यवस्था कह लीजिए। तो इसमें हम सभी मिलकर कोशिश कर रहे हैं और ये कोशिश लगातार जारी है हमारी कि हम बदलाव लाएं। जिस प्रकार से 2018 तक सभी परीक्षाएं सही तरीके से होती थी, वैसे ही हम उनको करवाएं। और अगर कुछ भी गलत होता है किसी भी प्रकार से, किसी भी एक भी अभ्यर्थी के साथ, तो हम उनके अधिकारों के लिए सचेत करेंगे, सजग रहेंगे। माननीय न्यायालय और जो भी संवैधानिक अधिकार हैं उनका प्रयोग करने से नहीं चूकेंगे, क्योंकि अब एमपी का युवा भी जाग गया है और उसको जगाने वाले हम हैं। अगर उसको उनके अधिकारों के बारे में पता नहीं है तो हम बताने वाले हैं। हम बताएंगे कि उनके क्या अधिकार हैं, क्या राइट्स हैं। और जब तक वो सारे राइट्स जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं उनको नहीं मिल जाते हैं, तब तक हम प्रयास करते रहेंगे, कोशिश करते रहेंगे। फ़िलहाल मैं आपको कह रहा था कि कल से हमारी टेस्ट सीरीज़ है पाँच जून से। बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, बहुत अच्छे क्वेश्चंस मैंने सेलेक्ट किए हैं, बहुत मज़ा आएगा। और यकीन मानिए कि एक तरफ एम पी पी एस सी का पेपर उठा के रख लीजिएगा, एक तरफ मेरा रख लीजिएगा, वही लेवल वही क्वेश्चंस, और इतने मज़ेदार क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, मज़ा आ जाएगा, आपको लगेगा वाह क्या क्वेश्चन बनाए हैं। पढ़ा तो सब था लेकिन यही नहीं पढ़ा, सिलेबस से होगा, एक भी क्वेश्चन विवादित नहीं होगा, हिंदी और अंग्रेजी माध्यम में होगा, आंसर की भी मिलेगी, एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा, कुछ डाउट होगा तो प्रिंस सर से बातचीत भी हो जाएगी। लेकिन बस इच्छा ये है कि थोड़ा सा एग्ज़ाम में जाने से पहले कुछ अपने आप को प्रूफ कर लें, परख लें कि क्या हम उस काबिल हो गए हैं कि हमारे सौ में से अस्सी नंबर आ जाएंगे, अस्सी क्वेश्चन हम सही कर लेंगे। क्योंकि आप सभी को पता है कि जब से शिक्षा का जो व्यावसायीकरण हो गया, बिजनेस बना दिया है, आप सभी को पता है, आपके दोस्त यार मित्र जो भी हैं, आपको पता है कोई पेपर बना रहा है किसी संस्थान के लिए, कोई कॉपियाँ चेक कर रहा है, मतलब जो काम शिक्षकों का है वो काम अब स्टूडेंट कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं क्वालिटी प्रभावित हुई है, बट हमारे जैसे टीचर आज भी सब कुछ अपने अभ्यर्थियों के लिए कर रहे हैं, छात्रों के लिए कर रहे हैं। तो मुझे बहुत आशा है इस टेस्ट सीरीज़ से, और बहुत सारे बच्चों ने रजिस्ट्रेशन करवा लिया है। आप भी पीछे ना रहें, nine six eight double five seven zero seven one two पर व्हाट्सएप करिए, ज्वाइन करिए, आपको बहुत मज़ा आने वाला है इस टेस्ट सीरीज़ में, यकीन मानिए। एक एक पेपर, एक एक क्वेश्चन आपको बहुत कुछ सिखाने वाला है। और आगे भी जो भी मेंस की टेस्ट सीरीज़ रहेगी, क्लासेस रहेंगी, स्टडी मटेरियल रहेगा आपके लिए, सबके लिए लेते हमेशा ही लाते रहे हैं, बताते रहे हैं हर चीज़। तो ये आप सभी के समक्ष है, जो अच्छा लगे आप ले सकते हैं, बात कर सकते हैं। मैंने कभी नहीं कहा कि आप मेरी कक्षाएं ज्वाइन करिए, कारण यही है कि कोरोना के बाद से परिस्थितियाँ थोड़ी सी बदल गई हैं। आज माँ बाप और स्वयं अगर कोई कहना चाहिए जॉब कर रहा है तो उसके लिए बड़ी मुश्किल है कि वो लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए, पचास साठ हज़ार रुपये भी फीस का दे पाए। इसलिए एक बीच का रास्ता हमने निकाला है कि आप Elite Studies Indore Prince sir के नोट्स लें और फिर टेस्ट लगाएं। कक्षाएं अगर आप नहीं कर सकते हैं तो भी हम आपको अपनी रणनीति से एक दो साल के अंदर, अगर आप फ्रेशर हैं तो दो साल, और अगर आप पहले से एग्ज़ाम निकाल रहे हैं, कहीं कोई कमी है, कसर है, तो हम बात करेंगे आपसे, आपकी कमियों पे वर्क करेंगे और कोशिश करेंगे कि हम और आप और सभी का आशीर्वाद और ईश्वर मिलकर हमको सफलता दिलाएगा। ओके स्टूडेंट्स, मुझे लगता है काफ़ी बातें हो गई। पॉडकास्ट में बहुत ही लिमिटेड बातें ही कर सकते हैं। लाइव आना इसलिए छोड़ दिया क्योंकि बच्चे हमेशा शिकायत करते थे, सर एक एक घंटे का लाइव सेशन अपने काम की चीज़ हम ढूंढते रहते हैं, उसमें मिलती नहीं है। मैंने कहा ठीक है, अब मैं कुछ ऐसा करूँगा कि आपको काम काम की ही चीज़ें मिलेंगी, उसमें आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि आपको सभी को बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और हमेशा याद रखिए कि सफलता उन्हीं को मिलती है जिन्हें विश्वास होता है। विश्वास तो करना पड़ता है। जब आप मैथ्स का कोई चैप्टर पढ़ते थे पहले तो आप सबसे पहले ये मानते थे कि माना राम की आयु एक्स है, सोहन की आयु वाई है, मानते थे, मानना पड़ता था पहले आपको। अगर आप मानेंगे नहीं तो आपको मिलेगा नहीं। इसलिए विश्वास करना बहुत ज़रूरी है लाइफ में। आप कहीं भी जाएं, आप इवन कहीं खाना भी खाते हैं, किसी जगह आप कहना चाहिए जूस पी रहे हैं, या मान लीजिए आप चाय पी रहे हैं, कॉफ़ी पी रहे हैं, तो ये आप मानते हैं कि इसमें उसने जहर नहीं मिलाया होगा। कोई ईश्वर को प्राप्त करने वाला है, मान लीजिए सूरदास हैं, मीरा है, बड़े-बड़े संत हैं जिन्होंने ईश्वर को पाया है, सबसे पहले माना है उन्होंने कि ईश्वर होते हैं। तो मैं सिर्फ ये कुछ एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि अगर सफलता पानी है लाइफ में तो सबसे पहले जो सबसे पहला स्टेप है, जो सबसे पहली चीज़ है, वो है आपका यकीन। अगर आप यकीन करेंगे तो ही आप सफल हो पाएंगे। और अगर आप यही सोच रहे हैं कि आपसे हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, तो यकीन मानिए कि फिर आपसे नहीं हो पाएगा, आप छोड़ दीजिए। लेकिन अगर आपने सोच लिया कि मुझसे हो जाएगा, मुझसे ही होगा और मैं करके दिखाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, तो फिर जब मीरा के जैसी साधना होगी, जब सूरदास के जैसी भक्ति होगी, और जब आप कह सकते हैं कि एक खिलाड़ी की तरह आपकी लगन होगी जो ओलंपिक में मेडल लेके आता है, तो आप यकीन मानिए कि फिर आप भी डिप्टी कलेक्टर बनेंगे, एसडीएम बनेंगे। लेकिन याद रखिए, ज़िंदगी में अगर विश्वास नहीं करेंगे तो ज़िंदगी एक कदम भी रखना मुश्किल हो जाएगा। अगला स्टेप आप रख ही नहीं सकते। आपको लगेगा कि ज़मीन ऐसा तो नहीं कि दलदली है, आप ज़मीन में तो नहीं घुस जाएंगे। आप अगला कदम भी रखते हैं तो ये सोच के रखते हैं कि आप प्रॉपर तरीके से चल पाएंगे, आगे बढ़ पाएंगे। तो याद रखिए, दुनिया जो है वो यकीन पर कायम है। यकीन करेंगे तो सफल होंगे, यही इस पॉडकास्ट का मंत्र है। मेरी तरफ से आप सभी अभ्यर्थियों को, तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी अपने जीवन में बहुत कुछ अच्छा करें, सफल हों, आगे जाएं। अपने परिवार का, माँ बाप का, भाई बहनों का और जो भी आपके दोस्त यार हों, उन सबका आप नाम रोशन करें। ऐसी मेरी शुभकामनाएं। मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। धन्यवाद।